Welcome viewers, और बात करने वाला हूँ Future Group deal के बारे में। दोस्तों इसके अंदर मैं आप लोगों के साथ लगातार अपडेट शेयर कर रहा हूँ, जो भी आ रहा है इम्पोर्टेंट मैं ज़रूर शेयर कर रहा हूँ, चाहे निगेटिव आए चाहे पॉजिटिव। अगर ये कोशिश पसंद आ रही हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा के रखिए दोस्तों, क्योंकि अब आने वाला है ट्यूसडे और वो होने वाला है बहुत बड़ा, बहुत बड़ा। क्यों दोस्तों, उसको आप पूरा वीडियो देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। सो फटाफट वीडियो शुरू करता हूँ। सबसे पहले दोस्तों Disclaimer, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल वीडियो है, इसमें बाय सेल होल्ड के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है। और दोस्तों आप, अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला होगा। Stock Market से रिलेटेड न्यूज़ और जो ट्रेडिंग ऑप्शंस, ट्रेडिंग वगैरह के सिग्नल होते हैं Live market के, वो मैं सब शेयर करता हूँ। और जो अगर कहोगे Future Group, आलोक इंडस्ट्री, जो भी स्टॉक मीन्स कह सकते हो जिसके ऊपर ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर फंसे हुए हैं, सो वो सब की न्यूज़ जो भी आती है मैं ट्रैक करके लगातार इसके अंदर अपडेट करता रहता हूँ। सो ज्वाइन करके रखिए, आपको लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों बड़ा दिन इसलिए है क्योंकि बजट डे है, और बजट डे दोस्तों हमेशा एक मार्केट, शेयर मार्केट के लिए बड़ा दिन होता है। साथ साथ दोस्तों रिटेल के लिए भी बहुत सारी एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है, चाहे वो नेशनल रिटेल पॉलिसी के अंदर कुछ सुधार बदलाव अच्छे करने की वो बात हो, चाहे वो रेट कट वगैरह की बात हो, एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है दोस्तों। सो देखते हैं क्या निकल के आता है, एफएमसीजी के लिए क्या आता है, रिटेल सेक्टर के लिए क्या आता है। लेकिन जहाँ तक उम्मीद है कुछ ना कुछ पॉजिटिव आ सकता है, क्योंकि रिटेल सेक्टर को बहुत मार पड़ी है पेंडेमिक के कारण। तो देखते हैं क्या बदलाव आते हैं। साथ साथ दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। Future Group की जो पी लगाई थी उन्होंने एनपीए से रिलेटेड जो वो पेमेंट नहीं कर पाए हैं लेंडर्स को मोरेटोरियम वाली, उसके लिए सुनवाई वो दोस्तों वो भी कल होने वाली है। आज नहीं हो पाई वो, उसका ऊपर कोई अपडेट नहीं आया है, बट कल होने वाली है। तो वो भी एक बड़ा ट्रिगर हो सकता है Future Group stock के लिए। सो दोस्तों थोड़ा बहुत पॉजिटिव टू फ्लैट क्लोज हुए हैं स्टॉक, लेकिन चांसेस हाई हैं कि कल भी पॉजिटिव क्लोज होंगे, क्योंकि बजट है, उससे हम एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं। और एक और न्यूज़ है वो भी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है आप लोगों के काम की है। फ्यूचर अमेजन का जो केस वगैरह चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट अपना जो जजमेंट है उसको प्रोनाउंस कर सकता है ऑन ट्यूसडे को। सो थोड़ा सा और देखेंगे क्या है इसके अंदर। साफ साफ लिखा है जो Future Group ने चैलेंज किया था दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को, जो 20 लाख रुपए की पेनल्टी लगाई थी उसकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर, उससे रिलेटेड है। टोटल 4 पिटीशन है दोस्तों, आप कह सकते हो। उसके ऊपर है जो सेक का इमरजेंसी अवार्ड है उसके ऊपर भी आएगा कुछ ना कुछ अपडेट निकल के, और जो 20 लाख रुपए की पेनल्टी लगाई है उसके ऊपर भी आएगा निकल के। तो दो तो दोस्तों ये खबर है, तीसरी जो एनपीए वाले है उसकी हायरिंग है। तो हो गया ना ट्यूसडे बड़ा। और चौथा सबसे बड़ा पॉइंट बजट।
और अगर आप मेरा व्यू पूछते हैं दोस्तों तो मेरा व्यू तो इसके अंदर सिंपल है, कल भी हमें एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी सारे स्टॉक के अंदर। सो देखते हैं कल क्या होता है। ये मेरी probability है क्योंकि रिटेल सेक्टर के ऊपर मुझे बजट से भी एक्सपेक्टेशन है और कोर्ट से भी थोड़ी बहुत उम्मीदें हैं। और साथ साथ अगर आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करके रखोगे तो आपके लिए हेल्पफुल होगा। कुछ भी आएगा मैं ट्रैक करता रहूँगा, इमीडिएट आप लोगों को शेयर करूँगा। सो बात समझ में आए दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।